Assalamu alaikum students, today I am going to discuss the topic that is applications of atomic fluorescence spectrometry. तो जो कि स्टूडेंट्स हमारा बनता है लेक्चर नंबर सिक्स, इसमें मैं आप लोगों से एप्लीकेशंस जो है डिस्कस करने जा रही हूँ। एप्लीकेशंस किसकी? Atomic Fluorescence Spectrometry की। जैसे कि स्टूडेंट्स ये आपको पता है कि मैंने प्रीवियस जो भी लेक्चर्स हैं उसमें ये आपको यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है कि लेक्चर नंबर वन में डेफिनेशन प्रिंसिपल को मैंने आपसे डिस्कस किया था Atomic Fluorescence Spectrometry के। इसके बाद सेकंड में जो है ऑरिजिन और एटॉमिक फ्लोरेसेंस स्पेक्ट्रम को डिस्कस किया था। लेक्चर नंबर थ्री में types of atomic fluorescence transitions को डिस्कस किया है आपसे, और लेक्चर नंबर फोर में processes involved and the interferences in atomic fluorescence spectrometry, और फिफ्थ लेक्चर में मैंने आप लोगों से इंस्ट्रूमेंटेशन जो है Atomic Fluorescence Spectrometry की वो डिस्कस की थी। तो आज के लेक्चर नंबर सिक्स में मैं आप लोगों से एप्लीकेशंस जो हैं, applications of atomic fluorescence spectrometry ये डिस्कस करने जा रही हूँ। तो स्टूडेंट्स हम आते हैं एप्लीकेशंस की तरफ। तो स्टूडेंट्स कौन कौन सी एप्लीकेशंस हैं Atomic Fluorescence Spectrometry की? ये जो है वो ऊपर मैंने मेन हेडिंग दी हुई है applications of atomic fluorescence spectrometry, और इसमें जो मेन पॉइंट्स मैं डिस्कस करूँगी वन बाय वन वो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। फर्स्ट है कि इसकी एप्लीकेशन कहाँ पर है? इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग में, ठीक है। सेकंड जो है वो इसकी एप्लीकेशन कहाँ है? फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में। थर्ड में फूड एंड बेवरेज एनालिसिस में है। फोर्थ नंबर पे है वो जियोलॉजिकल एनालिसिस में है। फिफ्थ नंबर पे है फॉरेंसिक एनालिसिस में, फॉरेंसिक एनालिसिस, और लास्ट में जो है वो इसकी एप्लीकेशन है मेडिकल रिसर्च में। तो अब स्टूडेंट्स मैं ये सारी जो इसकी एप्लीकेशंस हैं वन बाय वन आप लोगों से डिटेल में डिस्कस करूँगी। तो हम सबसे पहले आते हैं इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग की तरफ। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हमारी जो इसकी एप्लीकेशन है वो कहाँ पर थी? इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग में। तो एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग में क्या है कि इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट को मॉनिटर करने में, ठीक है, कि इन्वायरमेंट में जो हमारे पास जो इन्वायरमेंटल सैम्पल्स हैं जैसे कि वाटर है, सॉइल है, एयर है, ठीक है, उनको मॉनिटर करने के लिए उसको जो है उसमें जो मेटल्स हैं उनकी ट्रेस अमाउंट वगैरह को मेजर करने के लिए। तो अब कैसे कि जैसे कि आपको मेंशन यहाँ पर मैंने किया है कि ए एफ एस क्या है, Atomic Fluorescence Spectrometry can be used to measure the trace amounts of metals. अब इसको हम ये टेक्निक है एनालिटिकल टेक्निक, जैसे कि मैंने स्टार्ट में डिस्कस किया आपसे कि और इस टेक्निक को हम यूज़ करते हैं to measure the trace amounts of metals, ठीक है। ट्रेस अमाउंट जो है किसी भी सैंपल में आ, हमारे पास अगर ट्रेस अमाउंट मेटल की मौजूद है या मेटलॉइड्स की अमाउंट मौजूद है या जिनको आप सेमी मेटल्स कहते हैं, ठीक है, आ, तो इसको मॉनिटर करने के लिए जो है हम इसको सॉरी उसकी अमाउंट को, ट्रेस अमाउंट को मेजर करने के लिए जो है हम इस जो है Atomic Fluorescence Spectrometry टेक्निक को हम यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि ये एप्लीकेशन है इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग में, तो इसमें क्या होगा कि हम इन्वायरमेंटल जो सैंपल्स हैं हमारे पास, ठीक है, अब वो कौन कौन से इन्वायरमेंटल सैंपल्स हैं, जैसे कि हमारे पास वाटर हो गया, ठीक है, सॉइल हो गई, मिट्टी हो गई एंड एयर हो गई, ठीक है। तो ये इनको हम जो ये इन्वायरमेंटल सैंपल्स हैं इनके अंदर जो है आप इसकी जो ट्रेस अमाउंट्स हैं मेटल्स की या मेटलॉइड्स की, उनको मेजर करने के लिए इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग के अंदर। इसके बाद हमारे पास जो सेकंड इसकी एप्लीकेशन है वो है फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में, ठीक है। फार्मास्यूटिकल में मतलब जिसमें आप फार्मेसी से रिलेटेड है, फार्मेसी का मतलब जिसमें ड्रग्स वगैरह हो गई, ठीक है, आ, उस, आ, उसमें जो है वो ड्रग्स वगैरह की अमाउंट या कोई भी इम्प्योरिटीज़ अगर मौजूद हैं ड्रग्स वगैरह के अंदर, लेवल ऑफ इम्प्योरिटीज़ वगैरह को मेजर करना हो तो तब हम इसको ए एफ एस को हम यूज़ करते हैं, ठीक है। So A F S can be use to for use for the analysis of pharmaceutical samples, ठीक है। जितने भी फार्मास्यूटिकल सैम्पल्स हैं उसको एनालाइज करने के लिए भी आप ए एफ एस को यूज़ करेंगे, Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री को, इंक्लूडिंग ड्रग सब्सटेंसेस, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको स्टूडेंट्स पहले ही बताया कि फार्मास्यूटिकल है तो फार्मेसी से रिलेटेड है, फार्मेसी में हमारे पास ड्रग्स वगैरह आ जाती हैं, ड्रग सब्सटेंसेस आ जाते हैं, तो उसके अंदर ये सारे आ जाएंगे, ठीक है। उनको मॉनिटर करने के लिए या उसको एनालाइज करने के लिए हम फार्मास्यूटिकल एनालिसिस यानी कि ए एफ एस को हम फिर यूज़ करेंगे, Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री को। A F S can help to ensure that the level of impurities are within acceptable limits. और ये आपको इसके अलावा आपको जो है ए एफ एस क्या हेल्प करेगी कि ये आपको लेवल ऑफ इम्प्योरिटीज़ के बारे में बताएगी कि क्या जो हमारे पास जो ड्रग है उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ ज़्यादा अमाउंट में तो मौजूद नहीं है या इम्प्योरिटीज़ तो नहीं मौजूद कि वो आपको जो है वो ह्यूमन बींग्स को या कोई भी जो लिविंग्स हैं जो कि ड्रग्स वगैरह जिनको दी जा रही है, जिसके अंदर ड्रग को एडमिनिस्टर किया जा रहा है, वो एक ख़ास एक्सेप्टेबल लिमिट्स में है भी या नहीं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को मॉनिटर करने के लिए फिर हम ए एफ एस को यूज़ करते हैं, यानी कि Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री टेक्निक को हम यूज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स होप्स हो कि आपको ये जो दोनों पॉइंट्स मैंने आपसे डिस्कस किए कि इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग में कैसे ये आपको हेल्प कर रहा है और फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में, होप्स हो कि आपको पॉइंट्स क्लियर हैं। अब हम आते हैं स्टूडेंट्स थर्ड पॉइंट की तरफ जो कि क्या है, फूड एंड बेवरेज एनालिसिस में, ठीक है। फूड एंड बेवरेजेस एनालिसिस में क्या है, A F S can be used to measure the levels of trace metals in food and beverage samples, ठीक है। अब क्या है कि लेवल्स ऑफ ट्रेस मेटल्स, वही बात है कि ट्रेस मेटल्स को हमने जो है उसके लेवल्स को मेजर करना है कि फूड के अंदर वो कितना है मौजूद है एंड बेवरेज सैम्पल्स में। बेवरेज क्या है, जैसे कि आपके पास जो कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह हो गई, ठीक है, जैसे कोको कोको कोला हो गई, पेप्सी हो गई, ड्यू हो गई, इस तरह से डिफरेंट जो है आपकी बेवरेजेस हैं, ठीक है। उसके अंदर आप देखते हैं कि जो लेवल है मेटल्स का, ट्रेस मेटल्स का, वो के विद इन एक्सेप्टेबल लिमिट्स है या नहीं है, ठीक है। एंड this information, या उसके अंदर जो है वो कोई ऐसी टाइप का एलिमेंट तो नहीं मौजूद के जो कि जो है वो आपको अफेक्ट करेगा, जिसके हार्मफुल इफेक्ट्स हैं, ये सारी चीज़ों को मॉनिटर करने के लिए हम इसको ए एफ एस को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। And this information can help to ensure the safety and quality of products. और ये किस वजह से किया जा रहा है कि ये जो है आपको इसके अलावा जो Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री है ये इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड कर रही है कि जो आपका फूड जो आप खा पी रहे हैं, जो आप बेवरेजेस यूज़ कर रहे हैं, जो है कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ले रहे हैं या।
जो बॉटल्स वगैरह ले रहे हैं तो वो सेफ़ भी हैं या नहीं, ठीक है, यानी कि उसमें वो सेफ, सेफली प्रिपेयर की गई हैं और क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स वगैरह को, यानी कि जो प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हैं उसकी अच्छी एक क्वालिटी भी है या नहीं, ठीक है, ये सारी चीज़ें भी आपको जो है वो ए एफ एस इसमें हेल्पफुल साबित हो रही है, ठीक है। तो ये हमने तीन एप्लीकेशंस डिस्कस की हैं स्टूडेंट्स। अब हम आते हैं इसकी फोर्थ एप्लीकेशन की तरफ। तो फोर्थ इसकी एप्लीकेशन कहाँ पर है स्टूडेंट्स? जियोलॉजिकल एनालिसिस में। जियोलॉजिकल क्या मतलब है? जियो का मतलब क्या होता है? अर्थ, जियो मीन्स अर्थ, ठीक है। जियोलॉजिकल क्या है कि अर्थ से रिलेटेड जो भी अर्थ में सैंपल्स मौजूद हैं, जिनको हम कहते हैं जियोलॉजिकल सैंपल्स, ठीक है, उनकी एनालिसिस के लिए। सो ए एफ एस क्या है कि जो Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रो, स्पेक्ट्रोमेट्री है, this technique is used for the analysis of geological samples. अब जियोलॉजिकल सैंपल्स मैंने भी आपको बताया कि वो क्या है, जिसमें आपके पास जो यानी कि अर्थ से रिलेटेड जो सैंपल्स हैं, जिसमें अर्थ में कौन कौन से सैंपल्स आपको पता है, लेट सपोज के रॉक्स आ जाती हैं, चट्टानें आ जाती हैं, सॉइल वगैरह आ जाती है, ठीक है, तो ये जियोलॉजिकल सैंपल्स हैं, उनको भी एनालाइज करने के लिए हम जो है Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री का इस्तेमाल करते हैं, इस टेक्निक को हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसका भी रोल इसमें भी हो गया जियोलॉजिकल एनालिसिस में। इसके अलावा जो है इसका रोल कहाँ पर है? फॉरेंसिक एनालिसिस में। फॉरेंसिक एनालिसिस में क्या है कि जो आपके पास या फॉरेंसिक साइंस में it is A F S can be used in forensic science to analyse trace amounts of metals in forensic samples, ठीक है। फॉरेंसिक सैम्पल्स जो हैं आपके पास जो है आपको पता है कि हेयर वगैरह उसमें बाल आ जाते हैं, ठीक है, ब्लड वगैरह आ जाता है, ठीक है। तो ये फॉरेंसिक सैंपल्स के अंदर जो अगर आपने ट्रेस अमाउंट्स जो है मेटल्स की जो है डिटर्मिन करनी हो तो उसके लिए भी हम इसको टेक्निक को यूज़ करते हैं, Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री टेक्निक को, ठीक है। इसके अलावा जो इसकी लास्ट एप्लीकेशन जो है वो कहाँ पर है? इन मेडिकल रिसर्च, ठीक है। मेडिकल रिसर्च में जो है वो कैसे ये यूज़ हो रही है? A F S can be use to measure the levels of trace metals in biological samples. अब बायोलॉजिकल सैंपल्स कौन कौन से हैं? सच एज ब्लड के अंदर आपने अगर मेटल ट्रेस मेटल्स की अमाउंट या लेवल को मेजर करना है या यूरिन के अंदर देखना है, ठीक है, तो उसमें उसमें भी इसका जो है वो रोल है ए एफ एस का, Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री का। And this information can help to understand the role of metals. और इससे क्या होगा स्टूडेंट्स के एक तो आपको लेवल का पता चलेगा कि कितने अमाउंट जो है वो या लेवल ऑफ ट्रेस मेटल कितना मौजूद है, और सेकेंडली ये क्या इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करेगा, role of metals in human health and diseases. इसके अलावा आपको डिफरेंट मेटल्स जो कि मौजूद हैं उनका रोल भी पता चलेगा कि इस मेटल ने क्या जो है वो रोल प्ले किया है, ठीक है, या इसका क्या रोल है ह्यूमन हेल्थ में, और उसकी वजह से कोई डिजीज़ वगैरह तो नहीं हो रही, या उसकी वजह से उसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो क्या हो रहे हैं, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आपको इसके बारे में फिर जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ये आपको प्रोवाइड करेगी Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री। तो होप्स ऑफ स्टूडेंट्स आपसे जो मैंने आज के लेक्चर में जो एप्लीकेशंस डिस्कस की हैं Atomic Fluorescence स्पेक्ट्रोमेट्री की, वो होप्स हो कि आपको सब पॉइंट्स जो हैं वो क्लियर हो गए हैं। और स्टूडेंट्स आज के लेक्चर से रिलेटेड भी अगर आपके माइंड में स्टिल कोई भी कंफ्यूजन है तो वो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much students.